हैलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel engineer Gopal Patel पर। सो फ्रेंड्स, यहाँ पर SAIL की तरफ से एक Latest Requirement जारी की गई है steel authority of India limited की तरफ से, और ये आप लोगों का इसको बरनपुर साइट के लिए वैकेंसी आई है। तो आप लोग वीडियो के अंत तक बने रहिए, आप लोगों को पूरी जानकारी मिलेगी किस पोस्ट के लिए कितना वैकेंसी है। तो आइए देखते हैं हम लोग यहाँ पर एग्जीक्यूटिव पोस्ट के लिए टोटल छः वैकेंसी है, जिसमें यहाँ पर पोस्ट का नाम है असिस्टेंट मैनेजर, स्लैश में लिखा हुआ है बॉयलर ऑपरेशन इंजीनियर, जिसके लिए टोटल छः वैकेंसी है, यूआर में पाँच और ओबीसी में एक वैकेंसी है। फिर यहाँ पर मैनेजर के लिए वैकेंसी है, तो manager mechanical E three post number of post है एक मात्र एसटी के लिए, ठीक है। फिर यहाँ पर मैनेजर केमिकल के लिए है, इसके लिए मात्र एक पोस्ट है और सिर्फ ओबीसी के लिए फिक्स है। फिर आप, आपका यहाँ पर मैनेजर मेटलर्जी के लिए सिर्फ एक पोस्ट है और यह एससी के लिए फिक्स है। फिर मैनेजर सिरामिक के लिए पोस्ट एक पोस्ट है और यह भी सिर्फ ओबीसी कैंडिडेट के लिए है। और फिर हम लोग बात करें यहाँ पर मेडिकल ऑफिसर के लिए वैकेंसी आई है, जिसमें मेडिकल ऑफिसर ई वन के लिए टोटल पाँच वैकेंसी है, जिसमें एससी कैटेगरी के लिए दो वैकेंसी है और ओबीसी के लिए तीन वैकेंसी है, ठीक है। फिर आगे देखते हैं हम लोग यहाँ पर कंसल्टेंट के लिए वैकेंसी है और इनका पे स्केल बहुत ही अच्छा खासा है। देख सकते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर अस्सी हज़ार से लेकर दो ह-, दो लाख बीस हज़ार तक इनका सैलरी दिखा रहा है। यहाँ पर देखिए क्रिटिकल केयर मेडिसिन के लिए मात्र एक वैकेंसी है। फिर ऑर्थोपेडिक्स के लिए एक वैकेंसी है, ऑब्स्टेट्रिक एंड गायनोलॉजी के लिए दो वैकेंसी है, ऑप्थेल्मोलॉजी के लिए एक वैकेंसी है, कम्युनिटी मेडिसिन के लिए एक वैकेंसी है, पेडियाट्रिक्स के लिए एक वैकेंसी है, जनरल मेडिसिन के लिए एक वैकेंसी है, जनरल सर्जरी के लिए एक वैकेंसी है और हॉस्पिटल एडमिनिस्ट्रेशन के लिए एक वैकेंसी है फ्रेंड्स, ठीक है। आगे देख लेते हैं यहाँ पर नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट, जिसमें आप लोग का ITI वाले और DIPLOMA वालों के लिए वैकेंसी है। DIPLOMA वाले की vacancy operator cum technician trainee S three grade करके दिया गया, इसमें टोटल वैकेंसी की संख्या तिहत्तर, जिसमें मैकेनिकल वालों के लिए भी बीस वैकेंसी है, मेटलर्जी वालों के लिए भी चौदह वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल वालों के लिए बीस वैकेंसी है, इंस्ट्रूमेंटेशन वालों के लिए पाँच वैकेंसी है, केमिकल वालों के लिए भी पाँच वैकेंसी है, सिविल वालों के लिए भी पाँच वैकेंसी है और सिरामिक वालों के लिए चार वैकेंसी है, ठीक है। फिर यहाँ पर अटेंडेंट कम टेक्नीशियन जो कि ITI वालों के लिए है, टोटल इसमें चालीस वैकेंसी है, जिसमें फिटर के लिए तेरह वैकेंसी है, इलेक्ट्रीशियन के लिए दस वैकेंसी है, टर्नर वालों के लिए पाँच वैकेंसी है, वेल्डर वालों के लिए दस सॉरी दो वैकेंसी है और हैवी व्हीकल ड्राइवर के लिए दस वैकेंसी है, ठीक है। और ये फ्रेंड्स आपका ITI वालों के लिए। अब यहाँ पर देख लीजिए ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग यानी IT DIPLOMA वाले और ITI वालों के यहाँ पर सैलरी बढ़ा दिया गया है फ्रेंड्स। जो पहले दो साल का ट्रेनिंग पीरियड था उसमें आप लोगों को कितना मिलता था, तो DIPLOMA वालों को पहले मिलता था कितना, दस हज़ार और बारह हज़ार, ठीक है। अब यह बढ़ाकर सोलह हज़ार और अठारह हज़ार कर दिया गया है, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग। फिर यहाँ पर operator cum technician training boiler के लिए भी वैकेंसी है, इसका सैलरी बता दिया गया है, ठीक है। देखिए यहाँ पर operator cum technician training boiler operation के लिए टोटल तेरह वैकेंसी है और attendant cum technician boiler operation के लिए सात वैकेंसी है। अब हम लोग बात कर लेते हैं यहाँ पर किस पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, तो आइए फ्रेंड्स यहाँ पर देख लेते हैं। असिस्टेंट मैनेजर के लिए यहाँ पर बी बी टेक चाहिए, ठीक है, साथ में बॉयलर ऑपरेशन इंजीनियर सर्टिफिकेट भी चाहिए, यहाँ पर देख सकते हैं आप लोग। तो यहाँ पर हम लोग देख लेते हैं फ्रेंड्स, यहाँ पर DIPLOMA वालों और ITI वालों के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है, क्योंकि इसमें फ्रेंड्स एक्सपीरियंस मांगा जा रहा है, तो ये सभी आपके काम का चीज़ नहीं है, ठीक है। तो आइए हम लोग नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट देख लेते हैं। यहाँ पर operator cum technician training mechanical, तो मैट्रिकुलेशन भी थ्री ईयर DIPLOMA होना चाहिए, यानी टेंथ के बाद तीन साल का DIPLOMA है आपके पास मैकेनिकल Engineering में, तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं। सभी ब्रांच के लिए वही सेम है आपका, ठीक है, चाहे मेटलर्जी की हम बात करें, चाहे इलेक्ट्रिकल की बात करें, चाहे इंस्ट्रूमेंटेशन की बात करें, या फिर सिरामिक की बात करें। फिर देखिए यहाँ पर एक जो पोस्ट है operator cum technician trainee boiler operation, इसके लिए फ्रेंड्स आप लोगों के पास DIPLOMA तो होना ही चाहिए किसी भी ब्रांच में। यहाँ पर देख सकते हैं DIPLOMA इन मैकेनिकल ब्रांच में हो, चाहे इलेक्ट्रिकल ब्रांच में हो, चाहे केमिकल ब्रांच में हो। और सेकंड चीज़ होना चाहिए फ्रेंड्स कि first class boiler attendant certificate of competency certificate होना बहुत ही अनिवार्य है आप लोगों के पास, ठीक है, इसके लिए। फिर यहाँ पर जो इलेक्ट्रीशियन वाले हैं, ITI वाले, इसके लिए मैट्रिकुलेशन के साथ साथ ITI होना अनिवार्य है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, ठीक है। ITI वो भी NCVT लिखा है फ्रेंड्स, ये भी ध्यान रखना है, NCVT, ठीक है, ITI NCVT, ठीक है, फीटर ट्रेड हो, चाहे टर्नर ट्रेड हो, चाहे वेल्डर ट्रेड हो, ठीक है। अब हम लोग बात कर लेते हैं फ्रेंड्स कि आप लोग कब तक फॉर्म इसको अप्लाई कर सकते हैं, कितना फॉर्म फी लगने वाला है, क्या है इसका एग्जाम पैटर्न होने वाला है, ठीक है। तो आइए फ्रेंड्स हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए मैंने बताया आप लोगों को DIPLOMA वालों के लिए सैलरी बढ़ा दी गई है, सैलरी इतना कर दिया गया है छब्बीस हज़ार छः सौ मिनिमम बेसिक पे से अड़तीस हज़ार नौ सौ रुपया कर दिया गया है। और ITI वालों के लिए पच्चीस हज़ार सत्तर रुपये से लेकर पैंतीस हज़ार सत्तर रुपये कर दिया गया है। अब देखिए ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग यानी DIPLOMA वालों के लिए सैलरी बढ़ाकर कर दी गई है ड्यूरिंग ट्रेनिंग पीरियड सोलह हज़ार एक सौ रुपया पहला साल में दिया जाएगा और दूसरा साल में अट्ठारह हज़ार तीन सौ रुपया दिया जाएगा। और ITI वालों के लिए बारह हज़ार नौ सौ रुपया पहला साल में और फिर दूसरा साल में पंद्रह हज़ार रुपया पर मंथ दिया जाएगा, ठीक है। अब हम लोग बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर कि सिलेक्शन प्रोसीजर क्या है। तो सिलेक्शन प्रोसीजर हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पर आप लोग को सिंगल स्टेज एग्जाम होगा फ्रेंड्स, ध्यान रखना है, सिंगल स्टेज एग्जाम होगा और उसके बाद फिर आप लोगों का स्किल टेस्ट लिया जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, क्या है, for the post operator cum technician trainee and boiler operator, operator cum technician trainee और ITI वालों के लिए जो वैकेंसी है यहाँ पर देखिए, for selection merit list will be drawn combining of score computer based test and interview with weightage of अस्सी ट्वेंटी that order और पर the merit list of interview. यहाँ पर इंटरव्यू भी लिया जाएगा फ्रेंड्स, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इंटरव्यू भी यहाँ पर लिया जाएगा आप लोगों का। तो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स सीबीटी में कितना आना चाहिए, जो यूआर और ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट उनको पचास परसेंट चाहिए, S C S T O B C candidate है उनको चालीस परसेंट चाहिए, ठीक है। और C B T slash written test slash personal interview slash trade test will be held at centre spread across the country may be decided on management. तो यहाँ पर आप लोगों को फ्रेंड्स या तो इंटरव्यू लिया जाएगा या फिर स्किल टेस्ट लिया जाएगा, उसका भी आप लोगों को बीस परसेंट अंक जोड़ा जाएगा। ये बहुत ही अच्छा बात इन्होंने किया है। अब देखिए फिजिकल स्टैंडर्ड है, मिनिमम हाइट होना चाहिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर, ठीक है। ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग यानी डिप्लोमा वालों के लिए और आईटी वालों के लिए जो भी मेल कैंडिडेट है उनके लिए एक सौ पचपन सेंटीमीटर मिनिमम हाइट और फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ तैंतालीस सेंटीमीटर मिनिमम हाइट होना चाहिए, ठीक है। और जो मेडिकल ऑफिसर है उनके लिए एक सौ पचास सेंटीमीटर मिनिमम हाइट और फीमेल कैंडिडेट के लिए एक सौ तैंतालीस सेंटीमीटर होना चाहिए। फिर देखिए application fee friends, application fee manager वालों के लिए सात सौ रुपया जो O B C, you are और ई डब्ल्यू एस से हैं। जो S C, S T, P W D और ई एक्स सर्विसमैन के कैंडिडेट हैं उनको दो सौ रुपया। कंसल्टेंट के लिए भी सात सौ रुपया जो you are O B C के लिए बिलोंग करते हैं और एस सी एस टी के लिए दो सौ रुपया। मेडिकल ऑफिसर में भी सात सौ और दो सौ, असिस्टेंट मैनेजर में भी सात सौ और दो सौ, ठीक है। फिर ऑपरेटर कम टेक्नीशियन ट्रेनिंग और बॉयलर के लिए पाँच सौ पाँच सौ लगने वाला है जो you are O B C और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हैं। और जो S C S T P W D या फिर ई एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट हैं उनको डेढ़ सौ रुपये लगने वाला है। और आई टी आई वालों के लिए तीन सौ रुपये लगने वाला है जो you are O B C और ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट हैं। और एस सी एस टी वालों के लिए सौ रुपये लगने वाला है फ्रेंड्स। अब हम लोग बात करें कि इसका अप्लीकेशन फॉर्म कब तक भरा जाएगा। तो आप लोग का अप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो गया है और आप लोग का लास्ट डेट कब तक है, तो लास्ट डेट है दस जनवरी दो हज़ार तेईस, ठीक है। दस जनवरी दो हज़ार तेईस तक आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो आशा करता हूँ आप लोग को पूरी जानकारी मिल गई फ्रेंड्स। अगर इसके अलावा कोई आप, कोई भी प्रश्न आप लोग का है, कोई भी डाउट है तो आप लोग जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। चैनल पर नए फ्रेंड्स तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोग को हर अपडेट और सही जानकारी मिल सके और मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you friends.